इस वीडियो को आप एक मिनट स्किप करके भी प्ले कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हम फिर से वापस आ चुके हैं एक नए वीडियो के साथ। तो गाइज, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और इस हमारी बेल आइकन को भी दबा दीजिए। इस वीडियो को लाइक करिए, comment करिए और अपने फ्रेंड के साथ, फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करिए। गाइज, हम बहुत सारे वीडियोज़ आपके लिए लाते रहते हैं, पूरे न्यूज़ से रिलेटेड जो भी वायरल मटेरियल होता है, जो भी बड़ी बड़ी डिबेट होती है, सबका हम आपके लिए प्रॉपर वीडियो लाते रहते हैं। तो आप हमारे चैनल से बने रहिए।
भारत को सिर्फ गालम गलोच नहीं की गई, बाकी सारा काम उतार दिया। बताया गया है कि भारत जो है वो हमारे यहाँ फिरका वाराना फसादात करना चाहता है। अच्छा, भारत अगर फिरका वाराना फसाद करना चाहता है तो फिर आप किस मर्ज की दवाएं? आप सिर्फ ये बता देते हैं कि अगले महीने गैस का बहरान आने वाला है। आप सिर्फ ये बता देते हैं कि देखो चीनी का बहरान सर पे है, चीनी की कीमत अज खुद कम होती है और आप ट्वीट दाग देते हैं कि देखा मेरी परफॉर्मेंस, और चीनी की कीमत अब दोबारा बढ़ गई तो आपने दोबारा लिहाफ ओढ़ लिया। ये किस किस्म की ऑटो मोड वाली हुकूमत है? कहते हैं कि मौलाना आदिल खान का कराची में होने वाला कत्ल भी फिरकावाराना फसाद की साजिश थी। वो सरकारी मुल्लाओं को मिलाकर के साजिश आपने नाकाम बना दी। जाहिर है कि जिनके मदरसों को और जिनके मुंह को सरकार की भीख की आदत लगी हो, जिनको अपनी गाड़ी पे झंडा चाहिए हो, वो तो सरनिगू होंगे ही, चाहे वो आपके सामने हो या वो वायसराय सिंध के सामने या उनकी फिर पार्टी के सामने। आप फरमाते हैं कि इदारे बेहतरीन अंदाज में काम कर रहे हैं। आप केएमसी, केडीए, वाटर बोर्ड की मेरे ख्याल बात कर रहे हैं। कौन से इदारे बेहतरीन अंदाज में काम कर रहे हैं? बेहतरीन अंदाज में काम करने के बाद फिर यह सब कुछ हो रहा है। फरमाते हैं ब्लैकमेलिंग की बात पीडीएम के लिए थी। मैं तमन्नाई हूं कि वजीर आजम की किसी बात का कभी कोई इस अर्ज पाक पर सही मतलब निकालने में, सही को इन्वर्टेड कॉमाज में समझिएगा, कामयाब हो जाए। उनकी हर बात का दूसरा ही मतलब होता है, उनकी हर बात का दूसरा मतलब होता है। पीडीएम की बात उस वक्त करने की कोई तो कोई तरीका था। पीडीएम वहां आपसे मुतासरीन को मिलने की बात कर रही थी, वहां तो मुतासरीन की बात आपसे पूछी गई थी। आपने बयान दाग दिया कि मैं ब्लैकमेल नहीं होऊंगा, जबकि खैर रिवायत के मुताबिक छाती पीटने का भरपूर एहतमाम किया गया, माजी की हुकूमतों पर तबर्रा किया गया और बताया गया कि पाकिस्तान में अब तक होने वाले और आइंदा जब तक इनकी हुकूमत है हर बुरे काम का वाहिद जिम्मेदार नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी हैं, जिनको हमने मेडिकल एनआरओ देकर के फारिग कर दिया है। कारी की थी कि सर ये कि सर ये मीडिया मैनेजमेंट टैक्टिक इसमें जो कमी रह गई है, इसमें जो फुकदान रहा है, एक तो डिज़ास्टर मैनेजमेंट उससे एहतराज़ किया गया, इज्तनाब बरता गया इसे एक सानहे के हवाले से, और उस पर सोने पे सुहागा वो एक फ़ोटो रिलीज़ या प्रेस रिलीज़ जारी करने की क्या आफत आ गई थी कि जिसमें बैठ करके तुर्की के ड्रामों के फ्यूज़ व बरक़ात उसके फ़ज़ाइल बताए जा रहे हैं और वहाँ कहा जा रहा है कि जी आप भी ये बनाएं। सर रियल लाइफ में इतना बड़ा मैसेकर हुआ है और आप ड्रामों और फिल्मों के पीछे, मतलब आपकी प्रायोरिटीज़ क्या हैं? मेरा सवाल वही है।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए आरफीन, हुकूमत हो या आप, आप पूरी दुनिया को कह लें सानियात होते हैं लेकिन जो अमूर ममलिकत है वो तो चलते रहते हैं। अगर वज़ीर आज़म ने उनसे मुलाकात की और उसका एलामिया जारी जारी हो गया तो इसमें कौन सी अचंभे की बात है?
उमूर मुमलिकत सर नहीं नहीं नहीं।
कौन सी इसमें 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 स्पेशल नहीं आप आप क्या समझते हैं कि जो पाँच दिन प्राइम मिनिस्टर की जो मसरूफियात थी क्या आप हर चीज़ के ऊपर तनकीद करेंगे कि ये क्यों किया ये क्यों किया ये क्यों किया?
हम्म, मैं बता रहा हूं ना मैं क्या समझता हूं सर, मैं बता रहा हूं ना, मैं बता रहा हूं मैं क्या समझता हूं। नहीं सर, I love you, आप मेरे मुंतखब लोग हैं, सुन तो लीजिए, एहतसाब मैं ही तो करूंगा ना, सुन तो लीजिए।
भाई ऐसा नहीं है गवर्नमेंट चलती रहती है और वो सारे का सारा। अब आप उसमें से चूज़ कर लें कि या, यार ये पॉइंट मैंने उठा लिया और इसके ऊपर ये आपने क्यों किया?
लो जनाब मन, आपने जो जुमला कहा ना, मुझे सिर्फ उस पर एतराज है। नहीं नहीं नहीं, मैं ये थोड़ी कह रहा हूं सर में उठा के खाक डाल लें, मैं ये थोड़ी कह रहा हूं आप इद्दत में बैठ जाए माज़अल्लाह, ये थोड़ी कह रहा हूं सर। उमूर मुमलिकत, वज़ीर आज़म या वुज़रा आज़म के जो उमूर होते हैं, जो उमूर मुमलिकत जिन्हें आपने कहा, क्या वो फिल्मों और ड्रामों के फ़ज़ाइल बयान करना होते हैं या अपनी कौम के लिए डिसीजन मेकिंग करना?
जी।
नंबर वन। नंबर टू, एक ऐसे वक्त में कि जब आपको पता है कि आपका एक एक जिसको कहते हैं बयान, आपकी एक एक हरकत नोट की जा रही है, उस एक वक्त में आप इतना बड़ा पंगा मोल ले लेते हैं विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट। आपको
नहीं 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 बिल्कुल ऐसा नहीं है, बिल्कुल ऐसा नहीं है। देखिए जिस हवाले से भी प्राइम मिनिस्टर की डेली के हिसाब से मीटिंग शेड्यूल होती है, जिस हवाले से भी हो, पेट्रोलियम के अमूर के ऊपर हो, इक्तिसादी अमूर के ऊपर हो, टैक्सेस के ऊपर हो, प्लांटेशन के ऊपर हो, किसी भी चीज़ के ऊपर हो, मुलाकात हो तो उसका एलामिया जारी होता है। अगर वो उस दिन चौथे या पाँचवें दिन की आप बात कर रहे हो कि वो अर्तुगरुल की टीम उनसे मिली है, तो क्या भाई उसमें कौन कौन सी ऐसी बात है जिसको आप हाईलाइट करना चाह रहे हो या मुझे बताना चाह रहे हो या प्राइम मिनिस्टर को उसमें घसीटना चाह रहे हो?
एक बात बताऊं आपको, एक बात बता दूं, मैं बता देता हूं, हां अब मैं कह, अब मैं बताता हूं।
भाई इस तरह का कोई मसला नहीं भाई, ये घसीटने वाली बात है ना कि भाई ये क्यों किया वो क्यों किया, इस ना मुंह पे इस तरह मक्खी क्यों बैठ रही है, इस तरह मक्खी क्यों बैठ रही है?
नहीं नहीं नहीं, घसीटना लाहौल वला कुव्वत माज़ल्लाह। सर, वो मेरे मुंतखब वज़ीर आज़म है, सुन तो लीजिए। एक फोटो रिलीज ने, मैं आपको बता दूं, मुझे कुछ इजाजत है सर, थोड़ा सा तवक्कुफ सर, सर सर,
भाई देखें रो ये पाकिस्तान है। आज तो अब मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूं कि आज वो पाकिस्तान है कि कम अज़ कम सुकून से सोते हैं, सुकून से कराची शहर में भी फिरते हैं।
हैं?
इसी शहर के अंदर फिरना बहुत ज़्यादा मुश्किल था। तो यार जो अच्छी चीज़ें हैं उनको भी हाईलाइट करो, उन बातों को भी बताओ।
कौन से शहर में?
वो पहले वाला माहौल नहीं है कि रो, रोज सुबह भी धमाका, दोपहर भी धमाका, रात रात को भी धमाका।
कल नहीं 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 नहीं, कल मैंने रात के खाने में, कल मैंने रात के खाने में मुर्ग मुसल्लम खाया था, वो तो पास्ट है, मैं उसकी बात नहीं कर सकता।
देखें अब अब अल्लाह का शुक्र है अमन अम, अमन इस मुल्क में आया है, अमन इस मुल्क के अंदर आया है और और सारी चीज़ें बेहतर चल रही हैं।
Sorry sir, I am extremely very sorry, but I can't really buy this sir, sir sir sir, नहीं सर, नहीं sir, being a public representative you are bound to answer my questions.
अब हर चीज़ के ऊपर अगर आप तनकीद करने बैठ जाएंगे तो इस तरह तो नहीं होता।
मैं सवाल पूछने की हुज्जत तमाम करूंगा, आप सवाल स्किप कर दीजिए, लेकिन आप मुझे ये नहीं कह सकते कि मैं कल रात में जो खाया था मुर्ग मुसल्लम उसके फ्यूज आपको बताऊं, मैं आपको बताऊं कि इंसान कितना मुस्टंडा और तगड़ा हो जाता है उससे। No sir, that was not my question. मैं ये कहना चाह रहा हूं, एक सर मैं आपको भी लपेट लेता हूं, करीम ख्वाजा साहब ये मुझे बताइए, एक बुनियादी तौर पर मीडिया मैनेजमेंट की गलती और जनरल मुशर्रफ के खिलाफ एक पूरी तहरीक उठ खड़ी हुई, आपको याद है इफ्तिखार चौधरी वाली फोटो रिलीज, जिसके बाद अवाम की जज्बात का एक भांबड़ बिलाखिर मुशर्रफ को ले जाए ले जाने पर मुंतज हुआ।
आपके ख्याल में ये मीडिया मैनेजमेंट का फुकदान नहीं था? उस एक वक्त में उस एक तस्वीर का जारी करना उसने ज़्यादा प्रॉब्लम्स को जो है वो नहीं वो किया?
बिल्कुल, जब उसका बाल खींच रहे थे।
नहीं, ये जो तस्वीर है मैं इसकी बात कर रहा हूँ, तुर्की के ड्रामा फलाना ढिमकाना।
देखिए, अब ये तो बादशाह आदमी हैं, इसको इस पर हम क्या कह सकते हैं। बादशाह लोग हैं, जो बेहतर समझते हैं वो करते हैं, पर मेरे ख्याल से चीज़ें मिसमैनेज हो रही हैं, मिसमैनेज कराई जा रही है। और
कराई जा रही है मतलब
जो, जो उनको लेकर आए वही करा रहे होंगे सबसे।
होंगे। अच्छा, इम्कान है।
अच्छा, दूस, दूसरी बात कि ज़िम्मेदारान में ये तो ये कह सकते थे ना कि भाई बलूचिस्तान हुकूमत अरबा खरबा रुपया देते हैं उन सिक्योरिटी इदारों को, उन्होंने क्यों गलतियाँ की जिसकी वजह से ये चीज़ें हुई हैं।
हाँ। हम्म।
तो बहुत सी चीज़ें हैं, मगर इमरान खान इर्रेलेवेंट वक्त के साथ होते जा रहे हैं और इर्रेलेवेंट होते जाएंगे। जो हाँ, वो होना शुरू हो गए और होने जा रहे हैं।
जाएंगे, ओहो। ओके।
और उसमें उनके अपने लोग भी शामिल हैं और उनके दूसरे लोग भी शामिल हैं जो लेकर आए हैं। तो वो अपने आखिरी दिनों में जब हिटलर, जब उसकी हुकूमत जा रही थी तो वो समझ रहा था कि मैं रशिया को शिकस्त दे रहा हूँ।
तो गाइज़ ये वीडियो होता है यहाँ पर ख़त्म, आप ये वीडियो छोड़कर जा सकते हैं। तो आपने इस एंकर को सुना, आपने देखा होगा ये एंकर इंडिया में काफ़ी पॉपुलर है क्योंकि इसका एक तरीका अलग है एंकरिंग करने का, और इसने इस तरीके से इस मुद्दे को समझाया। आपको पता है पाकिस्तान में ये मुद्दा पिछले दस दिनों से काफ़ी ट्रेंड कर रहा है। हज़ारा लोग, हज़ारा लोगों की किलिंग हुई है और हज़ारा लोगों की किलिंग पिछले कई वर्षों से हो रही है पाकिस्तान में, लगभग जब से पाकिस्तान बना है। पचास से साठ हज़ार, हज़ार बारह हज़ार लोग, हज़ारा शिया मुस्लिम मारे गए हैं। हर साल इनकी तादाद में इजाफा होता जा रहा है और इसमें इमरान खान सरकार जो पिछ जब गवर्नमेंट में नहीं थी, इसे सीधा सीधा सेक्टेरियनिज्म मतलब शिया सुन्नी का मसला बोलती थी, अब यही गवर्नमेंट सीधे इसमें इंडिया को ब्लेम कर रही है। तो दोस्तों आप समझ सकते हैं पाकिस्तानी कितने जो मतलब दोगले किस्म के हैं। इनको क्लियरली पता है कि ये मसला है शिया सुन्नी का। इसमें जो पाकिस्तान के कट्टर सुन्नी लोग हैं, जो मौलाना लोग हैं, शिया के ख़िलाफ़ लोगों को भड़काते हैं और इससे कई टेररिस्ट और ऑर्गेनाइजेशन खड़े हो चुके हैं, जैसे कि लश्कर जंगवी जिसने इस किलिंग की जिम्मेदारी ली है। ये पिछले कई समय से हज़ारा लोगों को और शियाओं को स्पेशली टारगेट कर कर के मारती है और बलूचिस्तान में जो हिंदू रहते हैं उन्हें भी मारती है। तो दोस्तों ये कोई नई घटना नहीं है। अब इस घटना को लेकर इमरान खान ने बोला कि जो जिन लोग मारे गए हैं वो ब्लैकमेलिंग कर रहे हैं प्राइम मिनिस्टर को लेकर।
हालाँकि वो परिवार वाले बस ये रिक्वेस्ट कर रहे थे कि इमरान खान ने वादा किया था कि मैं जब प्राइम मिनिस्टर बनूँगा तो ये किलिंग बंद हो जाएँगे तो प्लीज़ हमें आके एक बार इंश्योर कर दें। तो दोस्तों, अब आपको पता होगा कि इमरान खान की पत्नी काला जादू वगैरह करती है, ये खबरें भी पाकिस्तान में आ रही। तो उसने मना किया है कि किसी के मैयत वगैरह में जाने को, इसलिए इमरान खान अपने सगे संबंधियों की भी मैयत वगैरह में नहीं जाते हैं। तो दोस्तों, हाल, हालत बहुत गंभीर थी और आज लगभग सात दिन बाद उन्होंने जो एक ही परिवार के पाँच छः लोग मरे थे, उन्होंने दफन नहीं किया था अपने परिवार वालों को, फाइनली आज उन्होंने दफन कर दिया और इमरान खान जीत गया। इसी को ये एंकर बता रहा है। तो दोस्तों, आपको पता होगा कि इस मसले को लेकर पाकिस्तान में मतलब पाकिस्तान के जो इमरान खान के सपोर्टर हैं, टोटली इंडिया को ब्लेम कर रहे थे शुरुआत से। लेकिन जो कुछ समझदार जर्नलिस्ट थे, उन्होंने बोला था कि आपको इसे कंट्रोल करना है तो उन कट्टरपंथी मौलाना लोगों को कंट्रोल करना पड़ेगा जो शिया सुन्नी विवाद हमेशा जगाए रखते हैं, मतलब जहर घोलते हैं। यहाँ तक कि एक शिया मुसलमान के मौलाना ने ये बोला था कि इसमें इंडिया का हाथ हो ही नहीं सकता, इसमें पाकिस्तान के लोगों का ही हाथ है, इंडिया के गरीब हज़ारों से क्या दुश्मनी होगी, उसने यहाँ तक ये तक बोल दिया था। तो दोस्तों, आप समझ सकते हैं पाकिस्तान के दोगले लोग, उनको सब कुछ पता है, उन्हें पता है कि ये मसला टोटली शिया सुन्नी है और शिया होने की वजह से हज़ारा को मारा जा रहा है। हज़ारा बेसिकली इस रीज़न से नहीं है। आपको बता दें, हज़ारा लोग बेसिकली बिलोंग करते हैं मंगोल। जब चंगेज़ खान ने अटैक किया था अफ़गानिस्तान और उस समय के नॉर्थन इंडिया पार्ट को, तो उस समय हज़ारा कम्युनिटी यहाँ आई थी। वक्त के साथ इनकी पीढ़ियाँ मुसलमान बन गई और आज ये बहुत शांतिप्रिय तरीके से, बहुत गरीब लोग हैं बेचारे, कोयले की खान में मजदूरी करते हैं और बेसिकली वहाँ पर कई बार तो ये कोयले की खान में दब कर मर गए, लेकिन मजदूरी करते हुए इस बार उन्हें पकड़ा गया, उल्टे हाथ से बांधा गया, मतलब पीछे तरफ हाथ कर कर बांधा गया और बेचारों की गर्दन गर्दन में वार किए गए, जो कि काफ़ी दर्द निंदनीय था, बहुत दुख, मतलब देखा नहीं जा रहा था। तो दोस्तों, इस एंकर ने क्लियरली बता दिया कि इसमें इंडिया का हाथ नहीं है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को करते हैं ख़त्म। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। जय हिंद।